Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी आज तारीख है तीन मार्च और शुक्रवार का दिन है और अभी सुबह के जो है साढ़े सात बजे हुए हैं और मॉर्निंग के टाइम पे मेरी बालकनी से कुछ इस तरह का व्यू दिखता है जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। तो आज पूरे आसमान में जो है बादल लगे हुए थे, आधे साइड बादल थे और आधा साइड जो है क्लियर था। बहुत सुंदर व्यू लग रहा था बालकनी से देखने में, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा सा शूट कर लिया जाए और आप सबके साथ भी शेयर करूं। वैसे सूरज भगवान जी जो है काफ़ी ऊपर तक आ चुके थे, पर बादलों की वजह से वो छुपे हुए थे तो दिख नहीं रहे थे। तो देखिए वैसे मेरी बालकनी में ना मॉर्निंग में बहुत जल्दी धूप आ जाती है। जैसे जैसे गर्मियाँ नज़दीक आ रही है ना तो धूप बहुत जल्दी निकल जाती है यहाँ पे। जैसे पहाड़ों में होता है ना वैसे हमारे गांव वगैरह में तो उस तरीके का देहरादून में भी होता है। तो यहाँ पर भी धूप बहुत जल्दी जो है निकल जाती है। तो थोड़ा सा बालकनी का व्यू देख के मैं आ गई हूँ अंदर और मूड एकदम फ्रेश हो गया मेरा। इस तरीके का व्यू देख के बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बच्चों को जाना होता है मॉर्निंग में स्कूल, तो बच्चे स्कूल के लिए जो है उठ चुके हैं। दोनों बच्चे मेरे फ्रेश वगैरह हो चुके हैं। उसके बाद बारी आती है उनके कपड़े वगैरह प्रेस करने की, तो जल्दी से जो है उनके कपड़ों में लगा देंगे प्रेस। और जैसे जैसे गर्मियाँ नज़दीक आ रही है ना तो बच्चों के कपड़े जो है डेली डेली वॉश करने पड़ते हैं। और मेरे बच्चों के स्कूल में कोई एक लेडीज़ हैं जिनसे मैं एक दिन ऐसी इसी बारे में डिस्कस कर रही थी, तो वो मुझे बोल रही थी कि मैं तो मतलब डेली नहीं वॉश करती कपड़े, पर मेरे बस का नहीं होता है, एक दिन भी अगर कपड़े वॉश ना करो ना तो अच्छा नहीं लगता है। और बच्चे भी मेरे तो ऐसे हैं कि गुस्सा कर देते हैं कि मम्मा गंदे हो रहे हैं कपड़े, मैम डांटती हैं तो आप वॉश करो। तो इसलिए अब गर्मियों में जो है डेली डेली बच्चों के कपड़े, यूनिफॉर्म जो होती है स्कूल की, वॉश करनी पड़ती है। बच्चों के उठने से पहले कम से कम एक डेढ़ घंटा पहले मुझे उठना पड़ता है, तो जल्दीबाजी के काम मॉर्निंग में होते हैं ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और कुछ ना कुछ जो है छूट जाता है। और मेरे साथ तो ऐसे ही होता है, हमेशा जल्दबाजी बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि मेरी बेटी जो है ना बहुत ज़्यादा लेज़ी है, उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है रेडी होने में। अक्रिश तो मतलब फिर भी उसको तो मैं कर देती हूँ तो वो तुरंत हो जाता है, पर बिट्टू को ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने किचन के अपने आधे काम निपटा के मैं आ चुकी हूँ। उसके बाद जो है मैं बच्चों को उठाती हूँ, क्योंकि उनको वॉशरूम में भी मुझे पूरा टाइम देना पड़ता है। ब्रश हो गया, मुँह हाथ धो धोना हो गया, तो उनके पीछे ही पड़ना पड़ता है, तब जाकर कहीं वो जल्दी जल्दी काम करते हैं। और किचन में जो है जैसे सब्जी वगैरह बनानी है, आटा गूँथ के लगाना है, वो मैं करके आ गई हूँ। बस इसके बाद जो है अब मुझे रोटियां बनानी है और बच्चों के टिफ़िन के लिए पराठे वगैरह जो भी बनाने होते हैं वो मैं अब जाके बनाऊंगी। तो बच्चों को मैं दूंगी आज आलू के पराठे और जो है आ, मैं हमारे लिए रोटियां बनाऊंगी। और मैंने पत्ता गोभी की और मटर की सब्जी बनाई थी, साथ में जो है रोटियां वगैरह बना के बच्चों को नाश्ता वगैरह करा के भेज दिया है स्कूल। हस्बैंड भी ऑफिस जा चुके हैं, तो सबको जो है तीनों को ही लंच उनका पैक वगैरह करके भेज दिया है। उसके बाद मैं थोड़ा सा रिलैक्स हो गई हूँ और उसके बाद जो है मैंने अपने लिए एक कप चाय बनाई है, चाय वगैरह पी के।
फिर यहाँ पे मुझे आज अपने बाल धोने थे, तो बाल मेरे बहुत ज़्यादा गंदे हो रहे थे। तो कल रात को जो है मैं ऑयलिंग करना बिल्कुल भूल गई थी, बिल्कुल मेरे दिमाग से उतर गया कि मैं रात को ऑयलिंग कर दूँ, नहीं तो मैं रात को ही हमेशा ऑयलिंग करती हूँ, तो मॉर्निंग में जो है अपने बालों को धो लेती हूँ। तो ऑयलिंग करना भी ज़रूरी था क्योंकि मुझे बाल धोने थे, तो मैंने सोचा क्यों ना डेढ़ से दो घंटा भी अगर मेरे बालों में ऑयल रह जाएगा ना तो काफ़ी होता है इतना भी। जैसे अब गर्मियाँ भी नज़दीक आ रही है ना, तो मैं ये सारी चीज़ें आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत से लोग मेरे से बालों के बारे में पूछते हैं, तो सोचा क्यों ना आपके साथ थोड़ा सा शेयर कर देती हूँ मैं कभी कभार। तो देखिए हमेशा हमें जो है ऑयलिंग करनी चाहिए, जैसे हमें हेयर हेयर वॉश करने हैं ना तो हमें मेहन सॉरी ऑयलिंग ज़रूर करनी चाहिए, चाहे चाहे हम रात को ना करें। आजकल जैसे गर्मियाँ अब नज़दीक आ रही है तो गर्मी में पूरी रात ऑयल सर में रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, मेरे लिए खुद ही हो जाता है, बहुत चिपचिपा सा फील होता है, तो गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। तो आप इस तरीके से मॉर्निंग में लगा लीजिए उठते ही, जैसे मॉर्निंग में अपने बालों में मसाज कर ली, उसके बाद जो है आपने दो तीन घंटा रख लिया, उसके बाद आप शैम्पू कर सकते हैं। तो इतना भी काफ़ी होता है ऑयल रखना बालों में। और फिर उसके बाद जो है इस तरीके से आप हल्का हल्का सा जूड़ा बना लीजिए, बहुत टाइट जूड़ा नहीं बनाना है क्योंकि ऑयल लगाने के बाद हमारे बालों की जड़ें जो है काफ़ी भीग सी जाती हैं, तो वो कमज़ोर हो जाती हैं। तो हम जूड़ा वगैरह अगर टाइट करेंगे बहुत ज़्यादा तो हमें हेयर फॉल का प्रॉब्लम होगा, तो हल्का सा हमें जूड़ा बांध लेना है। फिर जो है लग जाएंगे अपने घर के कामों में। तो इस तरीके से देखिए खुद को भी आप टाइम दे सकते हैं, घर को भी साफ़ सुथरा रख सकते हैं, तो सारे काम साथ साथ में होते रहेंगे। तो आज मुझे अपनी बेडशीट भी चेंज चेंज करनी है। अब जैसे कि गर्मियाँ आ गई हैं तो जो विंटर्स वाली बेडशीट होती है उनको टाटा बाय बाय करने का टाइम जो है आ चुका है। मैं तो कर चुकी हूँ, आप सबने भी शायद कर ही दिया होगा, क्योंकि अब उन बेडशीट में लेटा नहीं जा रहा है, जलन सी होने लगती है उनमें लेट के। तो अब तो कॉटन की बेडशीट ही जो है अच्छी लगती है। तो देखिए इस वाली बेडशीट को बिछे हुए तीन चार दिन हो गए थे और मेरी मम्मी मेरी वीडियोस देखती है ना, तो जैसे मैं हर दूसरे तीसरे दिन बेडशीट अपनी चेंज कर देती हूँ, तीसरे दिन मैं कर देती हूँ, क्योंकि बच्चे हैं घर में तो बच्चे ना गंदी कर देते हैं बेडशीट को। तो मम्मी की मुझे इसी बारे में पर्सनल कॉल आया था कि तू रोज़ रोज़ बेडशीट धोती है और क्यों धोती है, रोज़ रोज़ थक जाती होगी, मत धोया कर, एक हफ्ते में धोया कर एक बार बेडशीट। तो इस तरीके से मम्मी मुझे बोल रही थी। अभी भी मैं बेडशीट जब बिछा रही थी मुझे बहुत हंसी आ रही थी सोच के, क्योंकि मम्मी है जैसे घर में मम्मी है और मेरे भैया के बच्चे हैं वो भी अब बड़े हो गए हैं, तो जब बच्चे बड़े हो जाते हैं ना तब इतना वो नहीं करते हैं। और जैसे मम्मी पापा का जो रूम है ना उसमें तो मम्मी पापा ही सोते हैं, आजकल जैसे पापा यहाँ हैं तो वैसे भी मेरी मतलब हमारी मेरे भैया की बेटी है वो मम्मी के साथ सोती है, वो भी अब बड़ी हो गई है, तो बड़े बच्चे इतना गंदा करते नहीं हैं घर। तो मम्मी की बेडशीट तो आप अगर मम्मी अगर दस से पंद्रह दिन भी अगर नहीं चेंज करेगी ना उसकी बेडशीट बिल्कुल गंदी नहीं होती है, साफ़ ही रहती है। तो फिर भी मम्मी तो मेरी और भी ज़्यादा हमसे ज़्यादा है सफाई में, उसका बहुत ज़्यादा मतलब वो हमें आके डांट देती है यहाँ आके, जबकि हम मैं तो इतना अपने घर को साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करती हूँ, पर फिर भी मम्मी की नज़रों से कुछ ना कुछ मम्मी को दिख जाता है जो मुझे नहीं दिखता। तो यहाँ वो आती है ना तो डांट भी पड़ती है कि यार ये चीज़ गंदी क्यों है करके।
तो मम्मी का स्पेशल इसीलिए कॉल आया था कि बेडशीट डेली डेली मत धोया कर, तो थक जाती होगी इतना काम करके। तो ये सारी चीज़ें ना आपके मम्मी पापा ही होते हैं जो आपको इतने अच्छे से समझते हैं और आपकी इतनी केयर करते हैं। बाकी और हम किसी से ये सारी चीज़ों की उम्मीद नहीं कर सकते कि कोई कोई भी आपको इतना समझेगा। और मेरे लिए तो कमेंट भी आते हैं काफ़ी सारे कि दी हमें मतलब आप इतना काम करते हो तो फिर भी लोग मतलब मैं जैसे बोलती हूँ मेरे हस्बैंड मतलब समझते हैं कि आप इतना बिज़ी रहते हो तो पूरी हेल्प करते हैं। तो फिर बहुत मेरे पास कमेंट भी आया था कि हम तो दिन भर लगे रहते हैं फिर भी बोल देते हैं कि यार तुम्हें घर में काम ही क्या होता है। तो ऐसा नहीं होता है कि लेडीज़ को घर में कितना काम होता है ना, वो हम ही जानते हैं। सुबह से लेकर शाम तक बैठने की फुर्सत तक नहीं मिलती। और देखिए यहाँ पे चलिए ये सारी बातें तो अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी समझ है, इसमें हम किसी की सोच समझ नहीं बदल सकते। बाकी जो हमारा फ़र्ज़ है वो तो हम निभाएंगे ही, चाहे किसी को कुछ भी बोलना हो, चाहे किसी को कुछ भी दिखे। और मेरी कोशिश हमेशा रहती है कि मैं अपने घर को साफ़ सुथरा रखूं। बहुत से लोग कमेंट भी करते हैं कि आपका घर साफ़ रहता है, आपका घर अच्छा है, तो इसके लिए ना पूरी मेहनत भी करनी पड़ती है। शायद हर लेडीज़ ये काम करती है, बड़े दिल से करती है। अपने घर की क्लीनिंग वगैरह हो, अपने घर को डेकोरेट करना हो, एक लेडीज़ को इसमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है और हर लेडीज़ जो है अपने घर को साफ़ रखती भी होगी। तो देखिए घर चाहे आपका जैसा भी हो, उसको साफ़ सुथरा रखना, उसको हमेशा नीट एंड क्लीन रखना, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है। अगर आप, आप अपने घर को हमेशा साफ़ रखेंगे ना तो चाहे घर आपका जैसा भी है वो भी अच्छा लगेगा। और देखिए यहाँ पे झाड़ू वगैरह मैंने सारी लगा ली थी और आज तो मैंने सोफ़ा वगैरह हटा के एक एक कोने कोने से झाड़ू लगाई है। तो इस तरीके से झाड़ू मैं ये नहीं कहूँगी मैं डेली लगाती हूँ, क्योंकि मैट वगैरह बिछा होता है नीचे, बहुत हैवी है वो मैट, मैं उससे डेली नहीं उठा पाती हूँ। तो मैं जैसे एक एक दिन छोड़ के ऐसे अपने मैट को उठा के फिर जो है मैं पूरे घर में झाड़ू लगा लेती हूँ। और उस दिन तो मेरा ये होता है कि बेड के नीचे से भी बिल्कुल लेट के जो है मैं झाड़ू लगाती हूँ एक एक कोने कोने से। तो देखिए झाड़ू लग गया है, पोछा भी लग गया है, घर एकदम साफ़ सुथरा हो गया है। और झाड़ू लगाने के बाद जो है मेरी होती है डस्टिंग, तो सारी चीज़ें कैप्चर करना मुश्किल हो जाता है, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है ऐसे। और उसके बाद जो है फ़ैन चला दिया था मैंने, तो बिना फ़ैन के अब जल्दी से सूख जाए ना तो मैं यही करती हूँ कि फ़ैन चला दो, ताकि अब इतनी ठंडी नहीं लगती है और काम करते टाइम तो पंखा चला दो ना तो अच्छा लगता है थोड़ा सा। तो फिर जो है मैट वगैरह मैंने वापस से बिछा दिया है। जब तक घर में मैं अपनी इस मैट को बिछाती नहीं हूँ ना तो तब तक जो है घर मेरा अच्छा नहीं लगता है। उसके बाद जो है मैं चली गई थी सीधा नहाने। तो देखिए बालों में ऑयल को रखे हुए भी से दो घंटा आराम से हो गया होगा और काम भी हो गए हैं, खुद की जो है बालों की केयर भी हो गई है, सब कुछ जो है साथ साथ में निपट गए। और फिर बारी आती है कपड़ों की। तो आजकल जैसे पापा आए हैं ना, नहीं तो मेरी मशीन में यहाँ पे नहीं रखती हूँ, इसको मैं जो मेरा बालकनी का जाली वाला गेट है उसके पीछे रखती हूँ। तो अगर मैं उसको यहाँ पे लगा देती हूँ ना तो उसके बाद बाहर बालकनी में जो है चेयर नहीं जाती है। तो पापा बालकनी में धूप वगैरह सेकने के लिए बैठते हैं ना, तो फिर चेयर निकालने में दिक्कत होती है। तो आजकल मैंने अपनी वॉशिंग मशीन जो है उस साइड रखी हुई है। तो फिर डेली डेली मैं कपड़े लगा देती हूँ, नहीं तो मशीन को इधर से उधर घिसो तो फिर इसमें ना बहुत ज़्यादा मुझे आलस आता है, तो मैं डेली नहीं लगाती हूँ मशीन। दो तीन दिन में जैसे एक बार सारे कपड़े वॉश कर लेती हूँ। तो आजकल इसलिए ना मैं डेली वॉश कर देती हूँ, क्योंकि मशीन मेरी जहाँ पे उसका बोर्ड वगैरह है लाइट का, तो वहीं पे लगी हुई है, तो ईजी हो जाता है मेरे लिए कपड़े वॉश करना। उसके बाद जो है यहाँ पे मुझे आज करनी थी अपनी फ्रिज की भी क्लीनिंग, क्योंकि कल हस्बैंड गए थे मार्केट तो सब्जी वगैरह लेके आए हैं। सब्जी रखने से पहले मैंने सोचा कि क्यों ना अपनी फ्रिज की क्लीनिंग कर दूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे फ्रिज की ये जो भी स्टैंड है कितने गंदे हो रहे हैं पूरा। कल इसमें मेरे बच्चों से पता नहीं दूध गिर गया, तो फिर दूध ना पूरा नीचे जो हमारा सब्जी रखने वाला नीचे का होता है स्टैंड, उसके नीचे पूरा दूध गिरा दिया था उन्होंने। और दूध की वजह से ना अगर फ्रिज में ज़रा सा भी दूध गिर जाता है तो बहुत गंदी स्मेल करता है दूध, चाहे फ्रिज में हो चाहे किचन में, कहीं भी दूध गिरे ना तो बहुत गंदी स्मेल करता है। तो देखिए कितना सारा दूध बच्चों ने कल गिरा दिया था रात को। उस टाइम तो मैं सो गई थी, फिर मैंने इसको छोड़ दिया था, पर अभी जो है मैंने इसको पूरे अच्छे से साफ़ कर दिया है। गर्म पानी लेके आई हूँ मैं, उसमें मैंने थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर डाला है जिससे कि हम कपड़े वगैरह वॉश करते हैं वो। और फिर जो है इसको जो है मैंने फ्रिज को साफ़ कर दिया है अच्छे से। और यहाँ पे मेरी सिस्टर है जो मेरे से बड़ी वाली, उसकी कॉल आई थी, तो बस उससे बातें करते करते जो है सारे काम मेरे निपट गए। और किचन में आने के बाद किचन मेरी बहुत ज़्यादा गंदी तो नहीं थी, किचन मेरी साफ़ सुथरी थी, मॉर्निंग में मैंने साफ़ कर दी थी। बस थोड़ा सा बर्तन जो, जो है थोड़ा सा इधर उधर थे, उनको थोड़ा सा अरेंज करना था उनकी जगह पे। उससे पहले यहाँ पे पापा भी दूध लेके आ गए थे, दूध को रख देते हैं बॉईल करने के लिए, क्योंकि अब गर्मियाँ आ गई हैं तो दूध वगैरह फटने का थोड़ा डर रहता है, तो टाइम से उसको गर्म कर दो तो सही रहता है। और यहाँ पे जो है सब्जी जो भी मॉर्निंग की बची हुई थी, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने पत्ता गोभी और मटर की सब्जी बनाई थी, तो सब्जी थोड़ा सा ज़्यादा बन गई थी, तो मैंने वो किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर दी है। उसको जो है हम दिन में यूज़ कर लेंगे खाने के लिए, और बाकी कढ़ाई वगैरह धो के रख देंगे अलग। और फिर जो है काम बिल्कुल मेरा घर का ख़त्म हो जाएगा इसी के साथ ही। बस जल्दी जल्दी थोड़ा सा काम कर लो ना तो काम भी जल्दी ख़त्म हो जाता है और ख़ुद के लिए भी आपको टाइम मिल जाता है। तो ग्यारह साढ़े ग्यारह के बजे तक मेरा काम जो है सारा निपट जाता है। उसके बाद मैं चाहूँ तो कुछ भी कर सकती हूँ, खुद के लिए भी थोड़ा टाइम मिल जाता है। तो इस बीच में अगर मुझे अपनी वीडियो एडिट वगैरह करनी है तो मैं वो करके रख लेती हूँ, ताकि शाम को वीडियो अपलोड करने से पहले मेरा काम सारा रेडी हो, नहीं तो मेरी वीडियो हमेशा लेट हो जाती है क्योंकि मुझे एडिटिंग का टाइम ही नहीं मिल पाता। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं एडिटिंग के लिए टाइम निकालती हूँ, तब जाकर कहीं मेरी वीडियो कंप्लीट हो पाती है। तो देखिए बर्तन जो है मैंने हाथ के हाथ सीधा लगा भी दिए थे, बाकी बर्तन तो मैंने मॉर्निंग में ही धो दिए थे, बस कढ़ाई मैंने अभी धुली थी। तो सारे बर्तनों को उनकी जगह पर अरेंज कर दिया है। उसके बाद जो है अपने काउंटर टॉप को भी मैं थोड़ा सा साफ़ कर लूँगी। काउंटर टॉप तो वैसे मॉर्निंग में साफ़ कर दिया था, पर थोड़ा सा पानी वगैरह गिर गया था ना, तो उसको साफ़ कर दिया है।
तो जब मैं फ्रिज अपना साफ़ कर रही थी ना, उस टाइम मेरा कोरियर भी आ गया था। मैंने मीशो से एक ये साड़ी वगैरह के जो बाहर के कवर आते हैं ना, वो मंगाए थे, मतलब बैग जो आते हैं वो। तो उसमें ना काफ़ी बड़े से दिख रहे थे, तो मुझे लगा शायद मेरे ब्लैंकेट वगैरह आ जाएंगे, पर ये बिल्कुल छोटे छोटे से निकले। तो मैंने छः का पैक मंगाया था, पर ये भी मेरे यूज़ में आएगा क्योंकि मैं इसमें अपने गर्म कपड़े और बच्चों के गर्म कपड़े जो भी होते हैं वो रख दूंगी, तो ये मेरे काम में आ जाएगा। तो पापा मुझे बोल रहे थे कि ये तो छोटे हो गए, तो इनको वापस करा के दूसरे मंगा ले, पर मेरे काम आ जाएंगे। मैं इनमें अपने गर्म कपड़े जो भी होते हैं वुलन वाले उनको संभालूंगी ना, तो बस मैं ज़्यादा उसी के लिए ही मंगा रही थी, तो सही है उसके लिए। मतलब मैं इनकी क्वालिटी वगैरह देख रही थी और कहीं से कटे फिटे तो नहीं है वो चेक कर रही थी, तो सही निकले ये भी। और मीशो वगैरह से ना कभी भी आप ऑनलाइन कुछ ऑर्डर करते हो तो टाइम से पहले आ जाता है, मुझे ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगती है। जबकि इसकी डेट उन्होंने दस तारीख की दी थी और आज तीन तारीख को ही जो है ये डिलीवर हो गया है। तो मैंने सब कुछ देख तो लिया है, सब सामान मेरा सही निकला। उसके बाद जो है कपड़े लगाए हुए थे मशीन में, तो कपड़े भी जो है मेरे धुल चुके हैं और जल्दी से इनको भी अलग करते हैं और इनको जो है ड्रायर में डाल दूंगी ड्राई करने के लिए। फिर जो है मेरे काम ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं। और तब से मैंने मशीन इसलिए नहीं लगाई थी, बालकनी में इतनी ज़्यादा धूप आ रखी थी ना, तो खड़े होने का मन नहीं कर रहा था। और मैं अभी नहा के आई, नहीं तो मुझे फिर से जो है गर्मी हो जाती।
तो दोस्तों सारे काम निपटा के मैं बिल्कुल फ्री हो चुकी हूँ और अभी साढ़े ग्यारह हो गया है टाइम और मेरा घर का काम जो है सारा निपट चुका है। अब जो है यहाँ पर टीवी चला रखा है, तो टीवी में कभी कुछ सॉन्ग वगैरह सुन लेती हूँ, तो कभी कोई सीरियल वगैरह पसंद तो ज़्यादा है नहीं मुझे, बस तारक मेहता देखती हूँ मैं, उसको देख के मुझे अच्छा लगता है। और पापा ने भी मेथी वगैरह भी साफ़ करी, मटर छीले, अब जो है वो थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। तो नाश्ते के बाद वो थोड़ी देर रेस्ट कर लेते हैं क्योंकि थक जाते हैं काफ़ी ज़्यादा। घर में छोटे मोटे काम होते हैं ना, तो वो काफ़ी हेल्प कर देते हैं और इन कामों को करने में पता तो नहीं चलता, पर थकान सी लग जाती है। अभी मैं बनाऊंगी लंच, तो लंच बनाने में अभी थोड़ा सा टाइम है, बारह साढ़े बारह बजे तक जो है लंच बनता है। और अभी सब्जी मॉर्निंग की भी बची हुई है, कल रात को मटर पनीर बन, बना था घर में, वो भी बचा हुआ है। तो ज़्यादा तो कुछ बनाना नहीं है मुझे अभी ख़ास, बस मुझे जो है चावल बनाने हैं और पापा के लिए रोटियां बनानी हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सा भी पसंद आती है, मेरी वीडियो में आपको थोड़ा सा भी कोई चीज़ ऐसी लगती है कि हाँ हमें अच्छा लगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना और लाइक करना मेरी वीडियोस को और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, इसमें कोई भी पैसे नहीं लगते हैं किसी के भी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलिए फ़िलहाल आज की वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे। I hope आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.